तस्वीरों में कान पकड़कर पुलिस के सामने धरा धर उठक बैठक कर रहे ये तीनों चात्रे हैं दर्भंगा के दारू भठी चौक के पास पुलिस किसी मामले की जाच के लिए पहुची थी तभी पुलिस को एक स्कूटी पर तीन चात्र प्राफिक नेमो की धज्या उड़ाते हुए दिखे ना तो उन्होंने हलमिट लगा रखा था साथ ही वो स्कूटी पर ट्रिपलिंग भी कर रहे थे पुलिस ने चात्रों को रूपने का इशारा किया और उनसे ट्राफिक नेमो के उलंगन करने का कारण पूछा आप खुद देखी आगे क्या हुआ तस्वीरू में आपने चात्रों का उठक बैठक करते हुए वीडियो देखा चलिए हम अब आपको बताते हैं कि ट्राफिक नेमों का उलंगन करने पर पुलिस ने उन्हें ये डंड क्यों दिया पुलिस ने चात्रों पर रहेम दिखाते हुए उनका चालान तो नहीं काटा लेकिन इनकी गलती की सजा देते हुए तीनो चात्रों से सडक पर ही कई बार कान पकड़ कर उठक बैठक करवाई उठक बैठक के बाद पुलिस ने सभी चात्रों को बिना जुर्माना भरे हिदाय देखकर छोड़ दिया आप खुद सुनिये पुलिस ने चात्रों को क्या हिदाय दी चात्रों से उठक बठक कराने के सवाल पर पुलिस इंस्पेक्टर शिवमुरी परसाद ने कहा कि पुलिस और समाजिक तत्वों की तलाश कर रही है चात्रों को समझाय जा रहा है कि वो कुछ भी गलत ना करे ठीक है तुकि यहां पर अभी नहां पर हुआ जो इहां पर शुरक्षाब्स को ले Euchah नए ट्राफिक कानून के लागू होने की बाद बिहार में पुलिस और आम जंता में टकराव के हालात बन गए हैं वहीं कई जगर से पुलिस और लोगों में टकराव के खबरे भी आई थी दर्भंगा पुलिस ट्राफिक नेमो का पालन करने के लिए चात्रों को संजा रही है साती चेताबनी भी दे रही है कि अगर भविश्य में ट्राफिक नेमो का उलंगन किया तो चालान कटेगा अब देखना होगा कि दर्भंगा पुलिस की ये मुहिम कितनी काम्याब होती है दर्भंगा से प्रहलात कुमार की रिपोर्ट बिहार तर